नमस्कार दोस्तों, स्वागत कर रही हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। आशा करती हूँ बेटा आप लोगों के एग्ज़ाम जो हैं बहुत अच्छे जा रहे होंगे। तो इसी एग्ज़ाम के बीच इस वीडियो में आप लोग देखेंगे अपनी CLASS 11 की इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट की markingscheme, जिसको एक तरह से हम पेपर सॉल्यूशन answerkey भी बोल सकते हैं। आपका सब्जेक्ट कोड है ज़ीरो एटी। Morning Shift में जो इकोनॉमिक्स वाले बच्चों ने एग्ज़ाम दिया है उसकी ये answerkey है। तो खंड आ का सॉल्यूशन इस वक्त आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, अर्थशास्त्र में सांख्यिकी। तो अपने क्वेश्चंस के आंसर्स को आप लोग टैली करते जाएँगे, क्वेश्चन पेपर से मिलान करेंगे तो अच्छा रहेगा। इसी के साथ शिक्षा प्रवाह पर अगर आप ये पहली बार वीडियो देख रहे हैं, आपने अभी तक भी शिक्षा प्रवाह को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए शिक्षा प्रवाह को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अब जैसे क्वेश्चन नंबर 14 है, यहाँ पे सांख्यिकी की दो विशेषताएँ आप लोगों से पूछी थी, तो एक जैसे यहाँ पर दे रखा है कि तथ्यों का समूह और दूसरा संख्याओं में व्यक्त करना। तो बेटा इस चीज़ को आपको एक्सप्लेन करना है तभी आपको पूरे 4 नंबर मिलेंगे। यहाँ पर सिर्फ आपको जो इन्होंने पॉइंट्स हैं वो दिए हैं, उसके आधार पे क्वेश्चन का आंसर आप लोग खुद से लिखेंगे।
तो बेटा ये थी आप लोगों की answerkey पेपर सॉल्यूशन। आशा करती हूँ आप लोगों का एग्ज़ाम अच्छा गया होगा, अच्छे मार्क्स आप लोग अचीव करेंगे। एनुअल में इस की के माध्यम से आप और मैक्सिमम मार्क्स अचीव करेंगे। इसी के साथ वीडियो अगर आपको मेरी अच्छी लगी है तो आपको मेरी वीडियो को लाइक करना है, दोस्तों और स्कूल ग्रुप पर शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन को ऑल पर सेट रखना है।